यूट्यूबर और बिग बॉस ओटीटी दो के विजेता एलविश यादव समेट आठ लोगों के खिलाफ नौईडा पुलीस ने शुक्रवार को पोर्ट में 1200 पन्नों की चार्जशीत फाइल की है चार्जशीत में एलविश समेट अन्यों के खिलाफ 24 गवाहों के बयान दर्श किये गए है चार्जशीत में नौईडा पुलीस ने कहा है कि एलविश का जेल में बंद सभी सपेरों से संपर्क था और वह साम्प के जहर की खरीद फरोक्त के काले धंदे में भी शामिल था कि सभी नामजद आरोपियों के खिलाफ चार्जशीत दर्श की गई है परियात साक्षियों को भी अदालत में पेश किया गया है इनमें मुंबई स्थित डिपार्टमेंट ओफ फॉरंसिंग मेडिसीन ताउक सिकोलाजी के विशेशग्य की सला भी मौजूद है एल्विश की गिरफकारी के लिए पुलीस ने ऑपरेशन तयार किया और नौईडा पुलीस ने देश भर में दरजन वन्यजीव संरक्षन अधिमियम के मुकदमों से जानकारी जुटाई साथ ही जैपुर से आई फॉरंसिक रिपोर्ट का अध्धेयन भी किया रिपोर्ट में सांपो के जहर की पुष्टी के बाद पुलीस टीन ने एल्विश के कॉल डिटेल और सोशल मीडिया अकाउंट को खंगाला परियाप सबूत मिलने पर पुलीस ने उसे नोटिस देकर पूछ ताच के लिए दोबारा बुलाया जिसके बाद उसे गिरफतार करके जेल भेज दिया गया था पता दे कि यहां मामला तब सुर्खियों में आया था जब नवंबर में पीपुल्स फॉर एनिमल्स अंस्था के पदाधिकारी ने एल्विश यादव और उसके साथियों पर साम्पो के जहर का इस्तिमाल करने का आरोप लगाते हुए वन्यजीफ, संदक्षन, अधिमियम रामद हुआ था और इसे जाच के लिए FSL लैब भीजा गया था नॉइडा पुलीस ने एल्विश यादव और उसके आज साथियों के खिलाफ केस दर्ज होने के करीब 155 दिन बाद 4 जशीत दाखिल की है उसके खिलाफ बीते साल 3 नवंबर को सेक्तर 49 स्थाने में केस दर् गिरफतार किया था एल्विश की गिरफतारी के बाद उसके दो करीबियों ईश्वर और विनय यादव को भी पुलीस ने गिरफतार किया था